स्वागत है आपका Indian Foods with Usha में। आज हम बनाएँगे मूली, गाजर और हरी मिर्च का अचार। इस तरीके से बनाए हुए अचार को हम रखकर साल भर प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ हमने मूली, गाजर का छिलका हटाकर धुल लिया है और साथ में हरी मिर्च का डंठल भी हटाकर धुल लिया है। अब हम मूली को अपने मनचाहे शेप में काट लेंगे। आप चाहे तो इसे गोल या लंबा भी काट सकते हैं। अब इसी तरह से हम गाजर को भी चौकोर पीस में काट लेंगे। अब हम हरी मिर्च को काट लेंगे। इसे भी गोल गोल पीस में हम काटेंगे। यहाँ हमने मूली, गाजर और हरी मिर्च को काट लिया है। अब एक साफ कपड़े पर इसे हम फैला देंगे और तीन से चार घंटे तक धूप में या पंखे के हवा में सुखा लेंगे। यहाँ हमने मूली, गाजर और हरी मिर्च को सुखा लिया है। अब हम मसाला तैयार करेंगे। एक मिक्सर ग्राइंडर में दो चम्मच पीली सरसों डालेंगे, एक चम्मच अजवाइन और एक चम्मच खड़ा जीरा डालेंगे और इसको हम दरदरा पीस लेंगे। पीली सरसों की जगह पर आप काली सरसों का प्रयोग कर सकते हैं। अब गैस चला के हम कढ़ाई गर्म करेंगे और एक कप सरसों तेल डालेंगे। सरसों तेल गर्म हो जाने पर इसमें हम आधा छोटा चम्मच हींग और एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और पिसा हुआ मसाला डाल देंगे। इसको हल्का सा भून लेंगे। अचार का मसाला बनाने के लिए हमें घर का शुद्ध और ताज़ा मसाला ही प्रयोग करना चाहिए। इसमें आधी छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और गैस बंद कर देंगे। अब हम इसमें मूली, गाजर और हरी मिर्च डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ठंडा होने पर इसमें हम डेढ़ चम्मच नमक या स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और आप चाहे तो इसमें आमचूर पाउडर भी मिक्स कर सकते हैं। अब इसमें हम एक टीस्पून साइट्रिक एसिड डालेंगे। साइट्रिक एसिड डालने से अचार हमारे लंबे समय तक ख़राब नहीं होते और इसका स्वाद और रंग भी नहीं बदलता, यह बिल्कुल ताज़ा की तरह रहता है। अब हम एक शीशे का सूखा जार लेंगे और इसमें एक चम्मच साइट्रिक एसिड डालेंगे। नीचे साइट्रिक एसिड डालने से अचार जो है तली में बैठता नहीं और फफूंदी नहीं लगती। इसमें एक चम्मच सरसों तेल डालेंगे और इसको चारों तरफ फैला देंगे। अब हम इसमें अचार को भर देंगे।
इस तरह से बनाए हुए अचार हमारे सालों साल नहीं ख़राब होते और लंबे समय तक चलते हैं। अब हम जार पर एक मलमल का कपड़ा रख देंगे और रबर बैंड लगा के इसे तीन से चार दिन तक धूप में रखेंगे और इसमें सरसों तेल भर देंगे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो, लाइक करें, subscribe करें। धन्यवाद।